Hello my YouTube family, welcome back to my channel Seema's Sweet Kitchen. सबसे पहले आप लोगों को हैप्पी न्यू ईयर 2024 चल गया है फ्रेंड। सब लोग स्वस्थ रहें, मस्त रहें, जीवन में खुशहाली बनी रहे सबके। और फ्रेंड थर्टी फर्स्ट दिसंबर को मेरे पास बहुत सारे केक के ऑर्डर आए और ये जो मैं अभी लेयर कट कर रही हूँ ये भी मुझे थर्टी फर्स्ट दिसंबर को ही आया था, बट ये बर्थडे केक है और एक प्यारी सी क्यूट सी बच्ची का बर्थडे है, उसके लिए मैं ये केक बना रही हूँ। तो ये बनाऊंगी मैं स्ट्रॉबेरी फ्लेवर में और ये डेढ़ के जी का टॉल केक है। तो मैंने और इसको सिक्स इंच के केक टिन में मैंने बेक किया है। तो दो बार मैंने इसको बेक किया है। वैसे मेरा वो टॉल है, बट एक बार में उसमें एक के जी ही बेक हो सकता है। तो एक के जी के लिए लिया था मैंने साढ़े तीन सौ ग्राम प्रीमिक्स और हाफ के जी फिर मैंने बाद में इसमें बेक किया, तो उसके लिए लिया मैंने डेढ़ सौ ग्राम। और मेरे पास और भी बहुत सारे ऑर्डर थे, सात आठ ऑर्डर थे केक के। तो देखिए मैंने छः सात जो स्पंज थे उनकी लेयर कट करके रख ली एक साथ ही। एक साथ ही मैं इनकी लेयरिंग करूंगी, एक साथ ही क्रम कोटिंग और एक साथ ही इनकी फाइनल आइसिंग। और दो तीन मेरे जो स्पंज हैं वो बगैर लेयर कट किए हुए रखे हुए हैं, उनको मैं बाद में रेडी करूंगी। तो पहले मैं टॉल केक रेडी करूंगी क्योंकि मुझे चार बजे तक देना है। और स्पंज मैंने रात को ही बेक कर लिए थे, पाँच छः स्पंज मैंने रात को बेक किए थे और मॉर्निंग में किए थे। तो ये केक बनाना है हमें स्ट्रॉबेरी फ्लेवर में। तो इसमें मैंने क्रीम में मिलाया है थोड़ा सा इमल्शन, स्ट्रॉबेरी इमल्शन, और थोड़ा सा इमल्शन मैंने जब इसका बेस बनाया था ना स्पंज, उसमें भी डाला था, तो इसीलिए इसका कलर पिंक पिंक लग रहा है। और फ्रेंड एक बात और बता दूं, इमल्शन से कलर भी आता है और फ्लेवर भी आता है। तो ये देखिए पहली लेयर मैंने रख दी है। और केक बोर्ड जो लिया है मैंने वो लिया है आठ इंच का, और छः इंच के केक टिन में मैंने किया है इसको बेक। तो ये देखिए पहली लेयर हम कर रहे हैं रेडी। इस पर क्रीम बिछा दी है हमने अच्छे से और अब मैं डाली इसके ऊपर स्ट्रॉबेरी क्रश। इसको भी अच्छे से फैला देंगे। अगेन रखेंगे हम अपनी सेकंड लेयर। तो गाइस इसमें टोटल आठ लेयर हैं। आ, पांच लेयर तो निकली हैं जो वन के जी वाला जो हमारा बेस था उसमें से, और तीन निकली हैं हाफ के जी वाले में से। तो टोटल इसकी आठ लेयर हैं क्योंकि हमें इसको टॉल बनाना है। तो ये देखिए सेकंड लेयर भी हम कर रहे हैं रेडी। और जब इसकी क्रम कोटिंग हो जाएगी तो मैं दूसरे वाले की क्रम कोटिंग करूंगी। एक साथ मैंने सारे केक की क्रम कोटिंग कर ली थी और फिर उनको रख दिया था फ्रिज में। और इसको जल्दी देना था मुझे तो मैंने इसको रेडी किया सबसे पहले। तो ये देखिए इस तरह से मैं सारी लेयर अपनी कंप्लीट कर लूँगी। सो गाइस लेयरिंग हमारी हो गई है और अब हम कर रहे हैं क्रम कोटिंग। तो क्रम कोटिंग के लिए मैंने एक्स्ट्रा क्रीम थोड़ी ही लगाई है, जो साइड में निकली हुई थी उसी से हमने क्रम कोटिंग कर दी है साइड की। और मैं इसको देखिए बार बार सीधा कर रही हूँ, किस लिए, क्योंकि ये टॉल केक है और टॉल केक में प्रॉब्लम आती ही है कि केक टेढ़ा हो जाता है कई बार। तो मैं इसे साइड से देख के और इसको सीधा करने की कोशिश कर रही हूँ।
और फ्रेंड्स मैं आपको बता दूँ, ये मेरा अब तक का पहला टॉल केक है। इससे पहले मैंने कभी इतना बड़ा मतलब इतना टॉल केक मैंने नहीं बनाया था। बट कुछ सोच के मैंने ये ऑर्डर ले लिया। पहले तो मैं घबरा रही थी, बट फिर मैंने सोचा हर बार कुछ नया ही करना है। चुनौतियाँ तो हर दिन आती हैं जीवन में, तो चुनौतियों से डरना नहीं है, डट कर उनका सामना करना है। कुछ नया सीखना है तो रिस्क लेना ही पड़ेगा। बस यही सोचकर मैंने ऑर्डर ले लिया और बहुत अच्छे से मैंने इसको बनाया। बस मैं ऐसे ही डर रही थी खामों में, क्योंकि होता ही है थोड़ा सा फ्रेंड, जब पहला कोई नया ऑर्डर लेते हैं, कोई भी काम लाइफ में पहली बार करते हैं तो थोड़ा सा डर होता ही है। तो ये देखिए फाइनल आइसिंग कर रही हूँ अब मैं। थोड़ी देर के लिए इसको मैंने फ्रिज में रख दिया था क्रम कोटिंग करके, और इस बीच मैंने दो तीन केक की क्रम कोटिंग कर ली थी और अभी मैं इसको निकाल के इसकी फाइनल आइसिंग कर रही हूँ। तो देखिए थोड़ी सी प्रॉब्लम मुझे बस ये हुई कि मुझे बार बार इसको क्रीम लगा के इवन करना पड़ रहा था, बाकी तो सब ईजिली बन गया था। तो ये देखिए जहाँ जहाँ मुझे लग रहा है अनइवन है वहाँ पर मैं थोड़ी थोड़ी क्रीम और लगाकर, मुझे तीन चार बार स्पैचुला घुमाना पड़ा था इस पर, ज़्यादा तो और कुछ नहीं था, बस यही थोड़ी सी मशक्क़त हुई थी। तो ये देखिए बार बार मैं क्रीम लगाकर इसको इवन कर रही हूँ और जब तक ये परफेक्ट नहीं हो जाएगा ना मैं भी दम नहीं लूँगी, इसको ठीक करके ही छोड़ूंगी। तो ये मेरे पास सबसे बड़ा वाला स्क्रैपर है, ये मैंने लिया है। और अब मैं इस पर लगा रही हूँ थोड़ा सा पानी और अब इसको 90 डिग्री पे खड़ा करके मैं इसकी स्मूथनिंग करूंगी। और पानी लगाने से फ्रेंड क्रीम एकदम स्मूथ हो जाती है। तो ये देखिए हमारे केक की स्मूथनिंग हो गई है। जो इसके एजेस पे क्रीम है इसको भी मैं हटा लूँगी। और एजेस शार्प करने के लिए लिया है मैंने ये पैलेट नाइफ, और पैलेट नाइफ को भी मैं पानी में हल्का सा डिप कर लूँगी। इससे क्या होता है हमारी जो क्रीम है वो पैलेट नाइफ में चिपकेगी नहीं। और अभी मैं इसकी टॉप की क्रीम निकाल लूँगी एक्स्ट्रा, जो एक्स्ट्रा क्रीम आ जाती है ना साइड से स्मूथनिंग देने के बाद। तो ये देखिए हमारा केक हो गया है रेडी, मतलब रेडी नहीं <laughs> फाइनल आइसिंग इसकी हो गई है। और अब मैं इसके अंदर डाल रही हूँ डावल। और फ्रेंड्स टॉल केक में डावल्स डालना बहुत ज़रूरी है, इससे ना क्या होता है केक सिक्योर हो जाता है, अदरवाइज इसके गिरने का डर लगा रहता है। तो ये मैंने तीन डावल्स इसमें डाले हैं और साइड में खड़ा करके मैंने इसको थोड़ा सा केक से छोटा कट किया है, जिससे कि अंदर अच्छे से चला जाए और ये ऊपर से दिखे नहीं। और अब मैं थोड़ी थोड़ी क्रीम इस पर लगा दूंगी। और इसकी डेकोरेशन ऐसी होने वाली है ना फ्रेंड, ऊपर का सरफेस इसका दिखना ही नहीं है बिल्कुल भी। तो ये देखिए इसको भी मैं कर दूंगी बराबर। और अब हम शुरू करेंगे इसकी डेकोरेशन। और मैंने इसकी डेकोरेशन तभी शुरू की थी जब कस्टमर का कॉल आ गया था, तो मैंने उनको बोल दिया था कि आधा घंटा आप पहले मुझे बताइएगा। और इस बीच मैंने अपने सारे केक फाइनलाइज कर लिए थे। तो ये देखिए मैंने ये वाइट कंपाउंड होता है ना, मिल्क कंपाउंड, उसको मेल्ट कर लिया है और इसमें थोड़ा सा डाला है पिंक कलर। और गाइस अगर आप बेकिंग करते हैं तो एक सवाल आपके मन में आया होगा कि वाइट कंपाउंड को कैसे मेल्ट किया और कैसे इसमें कलर डाला, क्योंकि हम कोई भी लिक्विड चीज़ इसमें डालते हैं तो ये ख़राब हो जाती है।
वाइट चॉकलेट। तो मैंने इसको किस तरह से मेल्ट किया, इसके ऊपर मैं बहुत जल्द एक सेपरेट वीडियो बनाकर डालूँगी। वैसे मैं बता देती हूँ इस वीडियो में भी। मैंने इसके अंदर कोई whipping cream या कोई मिल्क वगैरह ऐड नहीं किया है इसको पतला करने के लिए, बस इसको मेल्ट किया है ऐसे ही डबल डबल बॉयलर से और इसके अंदर डाला है दो तीन स्पून ऑयल और फिर उसके बाद जेल कलर डाला है, पिंक कलर। तो इस तरह से अगर आप मेल्ट करके दो चम्मच इसमें ऑयल डाल के फिर इसके अंदर कलर डालेंगे ना, वो भी जेल कलर, लिक्विड कलर नहीं डालना है, तो हमारी क्रीम, सॉरी, हमारी चॉकलेट अच्छे से मेल्ट हो जाती है और कर्डल नहीं होती है। तो हमने अच्छे से फैला ली है चॉकलेट और साइड में ड्रिपिंग थी उसमें जो फोटो कस्टमर ने भेजा था, तो हमने भी इसमें ड्रिपिंग बना ली है। और कुछ चीज़ों को हमने रिप्लेस किया है दूसरी चीज़ों से, तो इसमें एक लगी हुई थी बहुत बड़ी वाली चॉकलेट, तो वो मोल्ड हमारे पास नहीं था, तो हमने उसकी जगह पर लगाए हैं कप केक। तो जो कॉर्न हमने साइड में लगाया था उसको भी हम फिल कर लेते हैं क्रीम से। तो ये मैंने पिंक कलर की क्रीम से इसको फिल कर लिया है। और ये वाले कॉर्न ना फ्रेंड मिल नहीं रहे थे, बड़ी मुश्किल मुझे ये वेफर वाले कॉर्न मिले हैं, इसी को मैंने एडजस्ट किया है इसके ऊपर। और ये बहुत बड़े बड़े थे, इनको थोड़ा सा मुझे कट भी करना पड़ा है। तो ये देखिए हम लगा देंगे थोड़ी सी यहाँ पर क्रीम और इसके ऊपर रखूँगी मैं ये आइसक्रीम कॉर्न। ये देखिए ऐसे लग रहा है जैसे कि ये उल्टा कॉर्न रखा है और इसमें से आइसक्रीम बिखर रही है। और जब हम ये डेकोरेशन कर रहे थे, सर्दी का टाइम है, तो ये चॉकलेट की जो इसके ऊपर लेयर है परत सी जम गई थी और बहुत हार्ड हो गई थी, तो हमें ना चाकू से इसको थोड़ा सा फोड़ना पड़ रहा था, तब इसमें चीज़ों को असेंबल करना पड़ा। ये देखिए जो हमने कप केक बनाया है थोड़ी सी क्रीम लगाकर उस पर रख दिया है कप केक। और एक बनाया है हमने डोनट। तो डोनट मैंने किससे बनाया है, जो केक बेस था हमारा उसी से मैंने डोनट बनाया है और इसको चॉकलेट में डिप करके इस पर स्प्रिंकल डाल दिए हैं। और जो मेरे पास चॉकलेट वाला मोल्ड है ना, जो गार्निशिंग वाला है, आपने कई बार मुझे देखा है गार्निशिंग बनाते हुए, उसी में मैंने ये चॉकलेट बनाई है छोटी छोटी। तो ये मैंने पिंक और ब्लू कलर में बनाई है। और ये देखिए मुझे इस तरह से ये चॉकलेट फोड़ के इसमें <laughs> अपनी ये चॉकलेट लगानी पड़ रही थी। कोई नहीं, ये सब छुप जाएगा, मैं इसको नोज़ल वर्क से छुपा दूंगी सारा। ये देखिए अब ये कुछ नहीं दिखेगा। तो हमें ऐसे ही एडजस्टमेंट करने पड़ते हैं, ऐसे ही चीज़ों को <laughs> छुपाना पड़ता है अपनी गलतियों को, और ओवरऑल लुक बहुत अच्छा आता है, पता ही नहीं चलता है कि कहाँ क्या गलती हुई है। तो बस हमें ना जो गलती करते हैं हम उन्हें छुपाना आना चाहिए। <laughs> तो ये देखिए मैं येलो क्रीम और पिंक कलर की क्रीम से इसको पूरा कवर कर दूंगी।
और यहाँ ना मैं माफ़ी चाहती हूँ फ्रेंड, ये कैमरे का एंगल थोड़ा सा गलत हो गया था, इसकी वजह से आपको बहुत सारी चीज़ें इसमें नहीं दिख रही हैं। और मुझे ध्यान ही नहीं रहा क्योंकि कस्टमर का कॉल आ रहा था कि जल्दी चाहिए जल्दी चाहिए केक। पहले तो उन्होंने बोला आप आराम से हमें पाँच छः बजे तक दे दीजिए, फिर उसके बाद उन्होंने चार बजे से ही कॉल करना शुरू कर दिया। तो देखिए दो चॉकलेट मैं लगाऊँगी सामने में और एक इस तरह से लेटी और एक इस तरह से, इस तरह से लगाई मैंने दो चॉकलेट। और जहाँ जहाँ भी जगह खाली दिखेगी वहीं वहीं मैं चॉकलेट लगा दूँगी। तो ऐसा नहीं है कि सेम मुझे वही बनाना था, थोड़ा सा मैंने अपना भी टच दिया है। कोई भी आर्टिस्ट हो वो अपना टच देता ही है थोड़ा बहुत। तो ये देखिए ये है मोदक वाला नोज़ल और ये दो है मेरे पास, दोनों में ही मैंने क्रीम भर रखी है, एक में पिंक और एक में येलो। तो जहाँ भी मुझे जगह खाली दिख रही है मैं ये मोदक वाला डिज़ाइन बना दे रही हूँ उस पर। और इसके बीच में मैं एक एक एडिबल पर्ल लगाऊंगी। तो ये देखिए रैंडमली हमने चीज़ें लगा दी हैं जहाँ भी हमें जगह दिख रही है। और यहाँ पर बहुत सारी जगह खाली थी तो हमने यहाँ पर चॉकलेट लगा दी है, जो हमने गार्निशिंग बनाई थी वो हमने लगा दी है। और अब हम इसके ऊपर डालेंगे एडिबल पर्ल और थोड़े से स्प्रिंकल। तो ये देखिए हमारा केक लगभग रेडी ही हो गया है। और बनने के बाद बहुत सुंदर लग रहा था फ्रेंड। और हम मैंने इसको पंद्रह सौ में सेल किया है। और सब लोग बोल रहे थे, जो मेरे पड़ोसी भी थे उन्होंने देखा ये केक तो वो बोल रहे थे कि अगर बेकरी से लिया जाए तो ये अठारह उन्नीस सौ से कम का नहीं आएगा। I think ये दो हज़ार तक का वो बेकरी वाले देंगे, बट आपने बहुत सस्ते में इसको बना दिया है। पर भाई क्या करे, कस्टमर को तो ये भी महंगा लग रहा था। चलो कोई नहीं, सब सबकी अपनी अपनी राय होती है। तो ये देखिए छोटे छोटे से ये मेरे पास एडिबल पर्ल हैं, मैं उनको ऐसे ही रैंडमली छिड़क रही हूँ कहीं भी। और कुछ मैं लगा रही हूँ ये जो हमने मोदक वाले डिज़ाइन बनाए हैं ना क्रीम से, इसमें एक एक एडिबल पर्ल मैं रख रही हूँ। और थोड़े से मैं छोटे छोटे वाले पर्ल जो है वो भी डाल दूंगी ऊपर से। और कुछ डाले हैं मैंने स्प्रिंकल। तो केक हमारा बस रेडी ही होने वाला है। और मुझे डर था कि ये कहीं कम ना रह जाए वेट में, बट ये 80 ग्राम ऊपर ही हो गया था। तो इस पर रखने के लिए बनाए थे मैंने दो कप केक और एक कप केक हमने रख दिया है ऊपर और एक कप केक रखना है हमें साइड में। एक साइड में लगानी थी आइसक्रीम कॉन और एक साइड में लगाना था कप केक। एक्चुअली इसमें था जो आइसक्रीम होती है ना उस टाइप का कुछ लगा हुआ था, बट उसका मोल्ड मेरे पास नहीं था तो मैंने ये कप केक बनाकर लगा दिया है। तो ये देखिए फोटो में आपको इस तरह से दिख रहा है, इस तरह से इसको रखना है, बट मैंने इसको अलग से पैकिंग करके दिया था क्योंकि इसके साथ पैक करने में बहुत प्रॉब्लम आ रही थी केक के साथ इसको, तो इसको मैंने अलग से पैक करके दिया था। तो ये मेरे केक का ओवरऑल लुक है। कैसा लगा आज का केक प्लीज़ कमेंट करके बताइए। वीडियो पसंद आती है तो एक लाइक कर दीजिए, चैनल पर न्यू है तो चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब।
और ज़्यादा से ज़्यादा मेरी वीडियोज़ को शेयर कीजिए, क्योंकि आप लोगों के सपोर्ट की मुझे बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। तो फ्रेंड देखिए, मैं इसको जब पैक कर रही थी तो तभी कस्टमर का कॉल आ गया था और उन्होंने इतनी जल्दी जल्दी की ना, मैं इसकी पैकिंग भी आपको नहीं दिखा पाई। तो गाइस मैंने इसको डबल बॉक्स में पैक किया था और वीडियो पूरा देखने के लिए thank you. ऐसे ही प्यार और सपोर्ट बनाए रखें। तो मिलते हैं एक न्यू वीडियो में। Bye bye and take care.